सर ये
Guardian and ward act, ठीक है। सबसे पहले तो आपने देखना है कि जी ये guardian कौन है और ward कौन है, ठीक है, कि guardian कौन है और ward कौन है, ठीक है। और इसी तरह ward, ward कौन है, ward कौन है और guardian कौन है, ठीक है। Ward कौन है? एक minor. अब यहाँ पे आपको minor का भी बताना पड़ेगा, नीचे डेफिनेशन मजीद इनकी होगी, ठीक है। Minor कौन है? ऐसा person, ऐसा person जिसकी एज, ऐसा person जिसकी एज आपका less than 18 है, ठीक है, less than 18, जिसकी एज 18 साल से कम है उसको minor कहते हैं, ठीक है। और the minor who has guardian उसको ward कहते हैं। The minor who, who has guardian for his care, मतलब for his person, person कह लो या property. जिस guardian, जिस minor का कोई guardian हो उसको ward कहते हैं, ठीक है। मिस्टर ए guardian है और minor है, ठीक है, 18 साल से कम है, minor है, और हाफिज अब्दुलरहमान उसका guardian बन जाता है, उसकी केयर करता है, ज़ात, उसकी ज़ात की, मतलब उसकी जिस्म की या उसकी property का, तो वो हाफिज अब्दुलरहमान क्या है, वो उसका guardian है, ठीक है। Guardian who have actual care of, who has actual care of person और property of ward. जो person या property की केयर करता है उसको ward कहते हैं। Person या property की केयर करता है उसको ward कहते हैं, ठीक हो गया। अब आपको पता चल गया कि जी guardian and ward का पता चल गया है। Guardian वो है जो केयर करता है, ward वो है जिसकी केयर की जाती है, ठीक हो गया। अब देखें, सपोज के मियाँ बीवी के दरमियान झगड़ा हो जाता है, बीवी जो है घर छोड़ के चली जाती है, ठीक है, बीवी घर छोड़ के चली जाती है तो बच्चों को साथ ले जाती है, ठीक है। अब जो बच्चे हैं, बच्चे तो माँ के भी हैं बाप के भी हैं, माँ के भी हैं बाप के भी हैं, तो यहाँ पे जो एक्चुअल कस्टोडियन होती है for the interest of ward, Ward के इंटरेस्ट की जो एक्चुअल कस्टोडियन होती है वो माँ भी नहीं होती, बाप भी नहीं होती है, उसकी एक्चुअल कस्टोडियन बन जाती है कोर्ट, जिसको guardian कोर्ट कहते हैं। Guardian कोर्ट ने उस minor का जो आपका इंटरेस्ट है, उस minor की जो property है और उस minor की जो अपनी फलाह है, वेलफेयर है, वेलफेयर से मुराद हम वेलफेयर से मुराद अब लेंगे आपका सेक्शन सत्रह में भी है, चौदह चौबीस में बताया गया कि वेलफेयर से मुराद उसकी एजुकेशन, उसकी हेल्थ, ठीक है, उसका आ, मतलब परवरिश उसकी, वो उसकी वेलफेयर है, ठीक है, और उसकी property जो है उसको प्रोटेक्ट करना वो उसकी वेलफेयर में आता है। अब उसको कौन केयर करता है? वो कोर्ट को करता है। सपोज के माँ है, माँ चली जाती है वापस अपने मेके चली जाती है, बच्चे दो बच्चे हैं, दो बच्चों को साथ ले जाती है, ठीक है, और कल को guardian बन जाती है, तो बच्चों के नाम पे जो property है वो माँ सेल नहीं कर सकती, माँ सेल नहीं कर सकती except with the prior written permission of court. जब तक वो कोर्ट की इजाजत नहीं लेगी property सेल नहीं कर सकती। सपोज देखें कि बाप की डेथ हो जाती है, बाप की डेथ हो जाती है, माँ होती है, माँ दो बच्चे हैं, दोनों minor हैं। अब वो बच्चे बाप की जो भी property है, मूवेबल या इमूवेबल, वो बच्चों में उनका शेयर आता है। जो बच्चों का शेयर होता है वो माँ के पास होता है, माँ guardian बन जाती है, लेकिन फिर भी एक्चुअल guardian कोर्ट होती है। कोर्ट ही उसके इंटरेस्ट को वॉच कर रही होती है, कोर्ट ही उसके इंटरेस्ट को वॉच कर रही होती है। ठीक हो गया, कोर्ट ही उसके इंटरेस्ट को वॉच कर रही होती है। चलें, ये है। अब आगे हम डिटेल पढ़ेंगे। यहाँ पे दो चीजें आ जाती हैं, एक तो होती है गार्डियनशिप, एक होती है कस्टडी। गार्डियनशिप और कस्टडी। गार्डियनशिप क्या होती है? गार्डियनशिप होती है कि जैसे बाप की डेथ हो गई तो वो जो बच्चों की property है या बच्चों की जो आपका वो मतलब property है उसकी एक guardian मुकर्रर कर दिया जाता है कि जी ये पर्सन है, इसको केयर करेगा। और जो कस्टडी होती है बच्चों की, कस्टडी मतलब बच्चों की हवालगी, हजानत जिसको कहते हैं, वो आपका कोर्ट ने तयन करना होता है कि जी बच्चों की हजानत किसको जानी चाहिए। वो वहाँ पे जाती है जहाँ पे वेलफेयर ऑफ minor लाई करती है, वेलफेयर ऑफ ward लाई करती है कि जहाँ पे बच्चों का अच्छा फ्यूचर हो, वहाँ पे देती हैं। माँ पढ़ी लिखी है, माँ वेल एजुकेटेड है, माँ के पास सोर्सेज ऑफ इनकम है, ठीक है, तो वो माँ बाप, बाप को बच्चे माँ को दे देते हैं, ठीक है, और एज का भी मैटर करता है, ठीक है। इसी तरह अगर बाप एजुकेटेड है, केयरिंग है और बच्चों की वेलफेयर कर लेता है तो वहाँ पे बच्चे बाप को भी दे देते हैं। और जब बच्चा सेक्शन 24 में भी बताया गया, जब बच्चा आपका इन सफिशेंट मेच्योरिटी रखता है, सफिशेंट मेच्योरिटी रखता है, तो देन बच्चे की वेलफेयर भी पूछी जाती है। मेरा केस चल रहा था जिसमें बच्चा था कोई छः सात साल का था, तो कोर्ट ने फाइनल डिसीजन से पहले बच्चे से पूछा था कि जी माँ के साथ जाना चाहती हैं बाप के साथ। उनके फादर जो था वो आ, आ, नाबीना था, तो बच्चे ने कहा कि जी मैं माँ के साथ जाना चाहता हूँ, ठीक है। इसी तरह हाई कोर्ट में भी एक दफ़ा मैं पेश हुआ तो वो माँ कह चाह रही थी बच्चा मुझे मिले, बाप भी चाह रहा था कि बच्चा मुझे मिले, तो माँ वो कोर्ट ने कहा चलें जी माँ को दे। जब बच्चा गया माँ के पास तो रोने लग गया, जब बच्चा आया बाप के पास तो वो हंसने लग गया, तो कोर्ट ने कहा कि जी बाप के साथ बच्चा जाएगा। तो ये बच्चों की वो भी देखी जाती है उनकी वेलफेयर के, जी बच्चों की वो वेलफेयर लाई करती है, और जहाँ पे बच्चे खुश रहें, ठीक है, जहाँ पे बच्चे खुश रहें वहाँ पे उनको देखा जाता है। चलें जी आगे है जी आपका सेक्शन वन के extent and commencement. ये ये इसका इसका नाम है जी guardian and ward act 1890 1890। It extend to whole of Pakistan, it extend to whole of Pakistan and it shall come into force at first July of nineteen eighteen ninety, first July 1890। अब इसकी जब देखें ना, ये आपका सम टाइम लिखा होता है आपका, क्या लिखा होता है, वो लिखा होता है आपका कि shall come into force at once, ठीक है, shall it shall come into force at once लिखा होता है, ठीक है। Shall come into force at once का मतलब है कि जी आपका यहाँ पे भी नहीं आ रहा है, इसका 21 मार्च है, इसका जो है 21 मार्च को ये प्रोमुलगेट हुआ। आ, ये इसमें देखते हैं अगर आगे तो।
इसमें ये देखें, ये आ रहा है 21 मार्च को। क्या ये 21 मार्च को ये जो है ये आपका पब्लिश हुआ था, 21 मार्च को आपका ऑफिशियल गजट में पब्लिश हुआ, ठीक है। क्या 21 मार्च को वो ऑफिशियल गजट में पब्लिश हुआ और उसी जब जिस, जिस दिन ये पब्लिश हुआ 21 मार्च को, ठीक है, आपके पास बुक्स हैं तो वो देख लेना, उसी डेट को उन्होंने बता दिया कि जी ये जो आपका इन्फोर्स होगा वो फर्स्ट July को होगा। ऑफिशियल गजट में 21 मार्च को आ गया और उसी डेट को उन्होंने बता दिया कि जी फर्स्ट मार्च को। अगर लिखा होता है it shall come into force at once, ठीक है, ये भी आ सकता था, जो अक्सर आप देखते हैं पिछले हमने पढ़ा था वो एट वंस, ठीक है। अगर ये लिखा होता तो मतलब ये 21 मार्च को इन्फोर्स हो जाता, ठीक है। अब उन्होंने स्पेसिफाई कर दिया है कि जी it shall come into force on first July अठारह सौ नब्बे वो उसको अप्लाई होगा, ठीक हो गया। आगे जी आपका सेक्शन टू रिपील हो गया है और उसके बाद सेक्शन थ्री है, this act shall be read subject to every enactment hereinbefore or after, ठीक है। अब कहता है कि जी ये relating to any Court of Ward, ठीक है, कहता है इस एक्ट को हम पढ़ेंगे हर आने वाले, इससे पहले के जो एक्ट हैं या इस एक्ट के बाद। हेयर एंड बिफोर से मुराद वो ले रहा है आपके बिफोर, हेयर एंड बिफोर से मुराद बिफोर नाइनटीन एटीन नाइनटी, ठीक है। अब ऐसे कह लो कि जी बिफोर 1890। इसी तरह hereinafter, hereinafter का मतलब वो ले रहा है आपका आफ्टर 1980, ठीक है। हेयर एंड आफ्टर का मतलब है आफ्टर 1980, इसके मतलब पहले आने वाले या बाद वाले आने वाले जो होंगे उनके साथ मिल के पढ़ाया जाएगा इनको, उनके साथ मिल के पढ़ाया, पढ़ा जाएगा इनको, ठीक हो गया। Past relating to, relating to any Court of Wards by competent, uh, uh, legislatures authority or on person and nothing in this act shall be construed or affect any way or derogate the jurisdiction of any Court of Ward or taken away any power possessed by any court, ठीक है, possessed by any court। कहता है कि जी कोई भी नया एक्ट आएगा, ठीक है, तो वो जो है इफेक्ट नहीं करेगा, ना ही कम करेगा किसी ऐसी पावर को जो पोजेस की गई है, दी गई है आपकी हाई कोर्ट की तरफ से।
ठीक है, हाई कोर्ट की तरफ से कोई आपको पावर दी गई है तो उसको ये इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक है, उसको ये इफेक्ट नहीं करेगा। ठीक हो गया जी, उसको ये इफेक्ट नहीं करेगा। आगे, आगे कहता है आपका फोर में डेफिनेशन है कि आपका जो minor वो है जो लेस देन अठारह, minor कौन है? लेस देन अठारह। guardian कौन है? Who having care of minor और his property, जो minor की, minor की केयर करता है या उसकी, आ, मतलब जो केयर है जिस पर्सन के पास, उसको guardian कहते हैं। ठीक है, और ward कौन है? Ward the minor for whose person और property there is guardian, जिसकी, जिसकी जात और जिसकी जायदाद के लिए कोई guardian है तो उसको minor कहते हैं। ठीक है, जिसकी जात या जायदाद के लिए अगर guardian है तो उसको, आ, मतलब ward कहते हैं, उसको ward कहते हैं। चलें जी आगे जी आपका four district court. District court means, uh, है, uh, meaning assigned in the expression of आपका family court, civil procedure code में जो District की डेफिनेशन दी गई है वही है। और कोर्ट मीन्स आपकी District कोर्ट होगी, कोर्ट मीन आपका District कोर्ट हैविंग jurisdiction, आपका जो District कोर्ट होगी जो जिसकी jurisdiction में वो आता है। आगे आपका आ जाता है जी फोर ए। ठीक है, फोर ए, फोर ए आपका पीछे हमने सेक्शन थ्री CPC में भी पढ़ा था कि जी पहले हाई कोर्ट, फिर हाई कोर्ट के सबऑर्डिनेट होती है ये आपका सेशन District कोर्ट एंड आपका, आ, सिविल कोर्ट, लोअर कोर्ट्स जो आती हैं, मतलब सिविल जजेस वगैरह। अब यहाँ पे देखें, हम जब क्रिमिनल की बात करते हैं तो वो हम सेशन कोर्ट की बात करते हैं, जब हम करते हैं सिविल की बात तो हम District कोर्ट की बात करते हैं। ठीक है, जब हम सिविल की बात करते हैं तो District कोर्ट की बात करते हैं। हाई कोर्ट के अंडर होती है ये आपकी District कोर्ट, और District को जो जज होता है उसके अंडर होते हैं ये सारे सिविल जज जो होते हैं, ये सारे District जज के अंदर होते हैं, अंडर होते हैं। ठीक हो गया, चलें इसको हम डिटेल के साथ पढ़ते हैं।
कहता है High Court may by general or special order empower any officer exercising original civil jurisdiction subordinate to district court or authorized the judge of any district court empower any officer subordinate to him to dispose of under this act or transfer to such officer under the provision of this act. ठीक है, कहता है कि High Court जो है कोई जनरल या स्पेशल ऑर्डर के तहत कोई अपनी एम्पावर कर सकता है ओरिजिनल सिविल jurisdiction, कोई भी आपका civil jurisdiction subordinate to any officer subordinate to district court. District court का कौन सबऑर्डिनेट होता है? सिविल जज। तो यहाँ पे कह रहा है कि जी High Court जो है सिविल जज को भी jurisdiction दे सकती है। अब देखते हैं कि जी अभी जो है ना ये आजकल जो guardian ward के जो केसेस हैं वो कहाँ पे होते हैं? अ, ठीक है, वो कहाँ पे हो रही है? फैमिली कोर्ट में। कहाँ पे होंगे? फैमिली कोर्ट में। ठीक है, अब फैमिली कोर्ट कौन सुन रही है? सिविल जजेस सुन रहे हैं। कौन? सिविल जज। इससे पहले क्या था, ये आपका District जज सुनते थे, मतलब एडिशनल District जज। ठीक है, इससे पहले क्या था कि District जज के पास हमारी guardian and ward Act की फाइल, अ, मतलब guardian ward Act के जो भी केस होते थे, मतलब कस्टडी के या गार्डियनशिप के, वो District जज सुनते थे या एडिशनल District जज सुनते थे। अब चूँकि।